आज की वीडियो में हम बात करेंगे बेसिकली 6 से 12 साल के बच्चों में जो डायरिया हो जाती है उसके ट्रीटमेंट के बारे में कम्पलेट जानकारी के लिए वीडियो में लाश्ट तक बने रहें जिससे आपको जो है आधिय अधोरी जानकारी ना मिले पूरी जानकारी मिल सती सबसे पाले हम बात कर लेते हैं कोई बच्चा 6 से 9 साल का अगर है तो उसमें क्या आईवी ड्रेप अगरा चढ़ाए जाएगे सब कुछ डिसकस कर रहे हैं ओकी यहां देखिए लिखा गया आरेल आईवी फ्लोर डेख सबसे 200 अमेल उसको चढ़ाना है ठीक है मतलब अगर 6 से 9 इयर्स का चिल्ड्रेन है बहुत ज़्यादा डियाइडेशन और नहीं हुआ है कंडिशन ज़्यादा खराब है तो और ज़्यादा भी चढ़ाया जा सकता है बट जो है डेख सबसे 500 अम जो भी आप चढ़ा रहें उसमें इंजेक्शन डालेंगे पाली वियान आधा ठीक है जो भी पाली वियान का इंपुल आता है उसको आधा हम डालेंगे ओके यहां देखे लिखा गया एस इलाग का जो है एक बटे चार भाग मतलब आप समझ रहे हैं इतना तो पढ़े डारेक्ट आई भी करेंगे मतलब इनफ्यूजन आता हंड्रेड एमिल का इसको आप जो है 30 एमिल चढ़ाएंगे उसको ठीक है पूर्डी चढ़ाएंगे मतलब एक ही बार चढ़ा देंगे आराम मिल जाएगा साथ में टेबलर देंगे लोप्रामाइड ओन एमजी का बीड मतलब इतना अगर आप करते हैं तो 6-9 साल के बीच अगर कोई बच्चा है तो उसको काफी अच्छे तरीके से आराम मिल जाएगा अगर कोई डाउट आपको रहता है तो नीचे कमेंट बाक्स में आप कमेंट करके पूछ भी सकते हैं अब देखी यहां बात करते हैं अगर क कोई 9-12 साल के बीच बच्चा है तो आरेल उसको चढ़ाएंगे 200-400 एमिल कहीं कहीं 500 एमिल भी चढ़ाया जाता है बट कंडिशन के आधार पे चढ़ाया जाएगा ओके इसमें जो है पाले वियान आधा डालेंगे इस इलाग भी आधा इंपूर्ट डालेंगे मोनो से पां इस अचलाने की जरूत पड़ती है सबसे परदे उसको इंजेक्सिन मेट्रो जिल जो है 50-100 एमेल आई वी करेंगे मतलब आधा मेट्रो नेरा जोल जो है आई वी कर देंगे टेबलिस देंगे 2-100 एमजी-वीडी टेबले लोक्रामाई 2-100 एमजी की बीडी दे देंगे मेंक लगी हो तो लाइक कर सकते हैं चैनल पर पहली बार विजिट किये हो तो सब्सक्राइब कर सकते हैं सो दोस्तों आज की इस छोटी से वीडियो में बस इतना ही था